नमस्कार, Competition Community के मेंस GUIDANCE PROGRAMME के वीडियोस में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। जैसा कि आप जानते हैं कि इस GUIDANCE PROGRAMME में सीजीजीएस के वीडियोस का जो सीरीज है वो मेरे द्वारा बनाया जा रहा है। इसी क्रम में ये जो वीडियो है इसमें बेसिकली मेंस का जो पेपर नंबर 5 है, पेपर 5, इसका जो पार्ट 3 है छत्तीसगढ़ का भूगोल, छत्तीसगढ़ की ज्योग्राफी, उसका वीडियो जो है वो मेरे द्वारा बनाया जा रहा है। ठीक है, और इस वीडियो को अपन स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को क्या करें, वेस्ट करें। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि छत्तीसगढ़ की जो ज्योग्राफी है, भूगोल है छत्तीसगढ़ का, इसका सिलेबस क्या रहेगा। तो देखिएगा, भूगोल को इजीली पढ़ने के लिए ना अपन क्या कर सकते हैं, तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। पहला जो पार्ट होता है ना वो होता है भौतिक, इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको, फिजिकल। ठीक है, अगला जो पार्ट है उसका नाम क्या है, तो वो है आर्थिक, इंग्लिश में इकोनॉमिक, और उसके बाद है मानव या ह्यूमन। क्लियर है ये? तो सिलेबस को भी अपन क्या करने वाले हैं, इन तीनों पार्ट्स में डिवाइड करके समझ लेते हैं। पहला जो पार्ट है वो है भौतिक भूगोल या फिजिकल ज्योग्राफी, सेकंड जो पार्ट है आर्थिक भूगोल इकोनॉमिक ज्योग्राफी, थर्ड जो पोर्शन है या थर्ड जो पार्ट है वो है मानव भूगोल ह्यूमन ज्योग्राफी का। ठीक है भाई, चलिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, प्राकृतिक भूगोल जो फिजिकल ज्योग्राफी है उससे स्टार्ट करते हैं। ठीक है, मैं थोड़ा सा ना इसको जूम कर लेता हूं ताकि आपको और बढ़िया तरीके से दिखे कौन कौन से टॉपिक्स हैं। ठीक है, तो जो लगभग रेड कलर में इस्तेमाल कर रहा हूं ये है फिजिकल ज्योग्राफी या भौतिक भूगोल के लिए। तो इसमें है छत्तीसगढ़ की भौतिक विशेषताएं। ठीक है, छत्तीसगढ़ जो है इसके फिजिकल फीचर्स कह लेंगे इंग्लिश में। ठीक, अब क्या क्या है इसमें, तो पहला चैप्टर या एक चैप्टर मान लो आप, स्थिति एवं विस्तार। क्लियर है, इंग्लिश में क्या कहेंगे इसे, लोकेशन एंड एक्सटेंशन। तो ये हो गया भाई पहला चैप्टर, लोकेशन एंड एक्सटेंशन। थोड़ा सा पतले पेन से लिख देता हूं तो ज्यादा सही रहेगा, लोकेशन एंड एक्सटेंशन। अब अगला जो हिस्सा है या अगला जो चैप्टर रहेगा वो रहेगा भूगर्भिक संरचना, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर, मतलब वो चैप्टर जिसमें हम चट्टानों रॉक्स के बारे में पढ़ते हैं। ठीक, अगला एक चैप्टर है वो है भौतिक विभाग, फिजिकल डिविजन्स।
पढ़े होगे ना, पूर्वी बघेलखंड का पठार, महानदी बेसिन, पाट प्रदेश, तो ये क्या हुआ, भौतिक विभाग, फिजिकल डिविजन्स। नेक्स्ट क्या है, अपवाह तंत्र, ड्रेनेज सिस्टम। इस चैप्टर में हम नदियों के बारे में, रिवर्स के बारे में पढ़ते हैं। फिर जो चैप्टर है, डीएस लिख देता हूं ड्रेनेज सिस्टम का, जलवायु, क्लाइमेट। अगला एक चैप्टर है मिट्टी, मृदा या सॉइल। फिर अब नेक्स्ट देखिएगा, वनस्पति एवं वन्य जीव, तो अपन इसको नेचुरल वेजिटेशन करके जो चैप्टर है उसमें पढ़ते हैं, जिसमें हमें क्या-क्या पढ़ना है, तो हमें वनों का महत्व, तो जो फॉरेस्ट्स हैं उनका क्या महत्व है, बेसिकली फॉरेस्ट का क्या पढ़ना है, इंपॉर्टेंस। इसके बाद राज्य में वन्य जीवन का प्रबंधन, तो जो फॉरेस्ट लाइफ है उसका कैसे मैनेजमेंट हो रहा है हमारे राज्य में, इसके बारे में पढ़ना है। फिर है क्या, राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य, national parks and wild life sanctuaries, clear है। फिर क्या पढ़ना है, राज्य की वन नीति, छत्तीसगढ़ में फॉरेस्ट पॉलिसी जो है वो, और वनों का संरक्षण, फॉरेस्ट का कंजर्वेशन। तो इतने सारे जो टॉपिक्स है ना, बेसिकली ये मिलके बनाते हैं आपका फिजिकल ज्योग्राफी। तो फिर से एक बार बता देता हूं, स्थिति विस्तार, लोकेशन एक्सटेंशन, भूगर्भिक संरचना, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर। फिर है भौतिक विभाग या फिजिकल डिविजन्स, फिर अपवाह तंत्र, ड्रेनेज सिस्टम, जलवायु, क्लाइमेट, मृदा, सॉइल, वनस्पति, वन्यजीव या natural vegetation and forest life वाला जो चैप्टर है उसमें क्या पढ़ना है, तो वनों का महत्व, फॉरेस्ट का क्या इंपॉर्टेंस है, वन्यजीव प्रबंधन, जो फॉरेस्ट लाइफ है उसका मैनेजमेंट, कुछ नहीं, जो वन्य जीवों के लिए योजनाएं चल रही हैं बेसिकली उन्हीं योजनाओं पे कंसंट्रेशन रहना चाहिए इस टॉपिक को जब आप पढ़ेंगे तब। उसके बाद है national park, wild life sanctuary, राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य, और उसके बाद क्या है, राज्य की वन नीति, फॉरेस्ट पॉलिसी, वन प्रबंधन, फॉरेस्ट कंजर्व, सॉरी वन संरक्षण, फॉरेस्ट कंजर्वेशन। ये हो गया अपना फिजिकल ज्योग्राफी। अब आ जाते हैं ह्यूमन ज्योग्राफी, मानवीय विशेषताएं। इसके लिए कौन सा कलर इस्तेमाल किया जाए, तो मुझे लगता है अपन ना कुछ अलग टाइप का कलर, ब्लू कलर दिखेगा क्या बढ़िया से एक बार, हाँ ब्लू दिख जाएगा, तो ब्लू में कर लेते हैं। तो मानवीय विशेषताएं या ह्यूमन ज्योग्राफी जो वाला जो सेक्शन है उसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, तो जनसंख्या, पॉपुलेशन जो है उसमें सबसे पहले है जनसंख्या वृद्धि, तो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट, तो ये पहला टॉपिक रहने वाला है पॉपुलेशन ग्रोथ रेट। अगला टॉपिक क्या है, जनसंख्या का घनत्व और वितरण। तो ये है क्या, पॉपुलेशन डेंसिटी, और ये है पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन, वितरण मतलब। नेक्स्ट जो टॉपिक दिया हुआ है मेंस में क्या है, तो जन्म दर। तो जन्म दर क्या है, बर्थ रेट। अगला क्या है, मृत्यु दर, डेथ रेट। बर्थ रेट हो गया, डेथ रेट हो गया। उसके बाद है शिशु मृत्यु दर, infant mortality rate, IMR, infant mortality rate, ठीक है। फिर है प्रवास या माइग्रेशन कह लीजिए, लिंगानुपात, इसको बोलते हैं सेक्स रेशियो, और साथ में क्या है, लिंगानुपात कैसे, आयु वर्ग में, तो एज के साथ। जैसे आप लोग लिंगानुपात पढ़ोगे तो साधारण लिंगानुपात अलग दिया रहता है और जीरो टू सिक्स इयर्स वाला जो एज ग्रुप है उसका लिंगानुपात सेपरेटली अलग दिया रहता है। क्लियर हो गया ये, ठीक है। इसके बाद एसटी जो पॉपुलेशन है, अनुसूचित जनजाति जो है, उनकी क्या क्या पढ़नी है, तो उनकी जनसंख्या, क्लियर। उसके बाद अगला जो टॉपिक है वो क्या है, साक्षरता, मतलब लिटरेसी। तो लिटरेसी जो है इसमें पूरे छत्तीसगढ़ में लिटरेसी देखिएगा, पुरुष वर्ग में मतलब मेल, फिर महिला वर्ग में फीमेल लिटरेसी, उसको भी देखना। साथ में जनजातीय लिटरेसी या जो ट्राइबल लिटरेसी है, जनजाति साक्षरता है, उसको भी आप जरूर से देख लीजिए जितना उसका डेटा मिल जाए। क्लियर है। जनजातियों में शायद रैंकिंग ना मिले आपको, बट बेसिकली उनका साक्षरता का प्रतिशत तो मिल जाएगा, एटलीस्ट जो चीज मिल जाए उसको रेडी कर लीजिएगा। अगला क्या है, व्यावसायिक संरचना। तो व्यावसायिक संरचना क्या है, तो बेसिकली इसमें कुछ नहीं पढ़ना है। इसमें आपको क्या पढ़ना है, तो छत्तीसगढ़ में जो वर्क फोर्स है, समझ में आया, उसी का हमको लोग क्या पढ़ना है, स्ट्रक्चर पढ़ना है। समझ में आया। तो छत्तीसगढ़ में जो वर्क फोर्स है उसी का स्ट्रक्चर पढ़ना है, ठीक। इंग्लिश में अगर आप देखेंगे तो इसी के लिए जो शब्द यूज किया गया है ना, वो किया गया है आपका ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर। समझ में आया। तो वर्क फोर्स जो है, एक सेकेंड, ये वाला स्लाइड आ गया, हाँ ठीक है। तो वर्क फोर्स का स्ट्रक्चर या ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर जो है उसको पढ़ना है किसमें, व्यावसायिक संरचना में। फिर क्या पढ़ना है भाई, नगरीकरण, अर्बनाइजेशन बोलते हैं। उसके अलावा हमारे यहाँ जो परिवार कल्याण कार्यक्रम, फैमिली वेलफेयर के जो प्रोग्राम्स चल रहे हैं, फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम्स, इनके बारे में पढ़ना है आपको। क्लियर है ये बात। तो ये जो ब्लू कलर से मैंने सेक्शन बताया है ये क्या है, तो ये है मानवीय विशेषताएं, या सामान्य तौर पर मैं कह देता हूं ह्यूमन ज्योग्राफी। अब इसके बाद क्या करते हैं अपन, एक कोई नया सिलेक्ट कलर सिलेक्ट करते हैं, सब कुछ अलग टोन में ऐसा डार्क ग्रीन टाइप का, आई होप ये कलर दिखेगा। हाँ, तो ये जो कलर है इसमें से अपन देखते हैं अब आर्थिक भूगोल, इकोनॉमिक ज्योग्राफी। देखिएगा क्या क्या है। तो इकोनॉमिक ज्योग्राफी में जो पहला टॉपिक अपन को दिख रहा है वो है क्या, कृषि, एग्रीकल्चर। अब इसमें क्या क्या है, तो कृषिगत फसलें, एग्रीकल्चरल क्रॉप्स, समझ में आया। तो पहला है कृषिगत फसलें, एग्रीकल्चरल क्रॉप्स, जिनमें हमें क्या देखना है, खाद्यान्न मतलब वही फूड ग्रेन्स, सीरियल्स कह लो, फिर है दालें, पल्सेस, तिलहन, ऑयल सीड्स। इसके अलावा कुछ अन्य फसलें जो हैं, जैसे कि क्या हो गया, कैश क्रॉप, नकदी फसल, इन सभी का उत्पादन मतलब प्रोडक्शन भी देखना है और वितरण, तो प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन। तो सीरियल्स का, पल्सेस का, ऑयल सीड्स का, ठीक है, खाद्यान्न का, दाल का और तिलहन, दालें और तिलहन, इनका क्या देखना है, और अन्य फसल मतलब लगभग इसमें कैश क्रॉप्स आ जाएंगे आपके, नकदी फसल, ठीक है। इन सभी का क्या करना है, हमको उत्पादन देखना है, प्रोडक्शन, साथ में क्या देखना है तो वितरण, डिस्ट्रीब्यूशन भी। तो ये हो गया कृषि। अब सिंचाई में देखिएगा तो क्या दिया हुआ है, सिंचाई के साधन व इनका महत्व, मतलब सोर्सेस ऑफ इरिगेशन क्या है। तो आप सभी को पता होगा बहुत सारे सोर्सेज हैं इरिगेशन के, जैसे कि नहर हो जाता है, कुआं हो जाता है, क्लियर। तो ये सब सोर्सेज हैं, कैनल्स हैं, पॉन्ड्स हैं, ठीक। तो इन सोर्सेज ऑफ इरिगेशन को देखना है, साथ में क्या देखना है, इनका महत्व मतलब इंपॉर्टेंस। इससे रिलेटेड बहुत सारा डेटा जो है आपको किसमें मिलने वाला है, इकोनॉमिक सर्वे मिलने वाला है। फिर महत्वपूर्ण सिंचाई परियोजनाएं, तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट इरिगेशनल प्रोजेक्ट्स हैं छत्तीसगढ़ के, उनको देखना है, ठीक। अब कृषि में वापस, तो कृषि की समस्याएं हैं एवं क्या है, कृषकों के उत्थान के लिए राज्य की जो योजनाएं। तो हमारे यहाँ एग्रीकल्चर जो है उसमें क्या प्रॉब्लम्स हैं और कृषकों के उत्थान के लिए मतलब जो फार्मर्स हैं उनके डेवलपमेंट के लिए कौन-कौन से स्कीम्स जो हैं वो स्टेट गवर्नमेंट चला रही है, उन स्कीम्स को भी देखना है। क्लियर हो गया ये, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, खनिज संसाधन, मिनरल्स। अब मिनरल्स में क्या देखना है, तो छत्तीसगढ़ में जो विभिन्न खनिज हैं उनके भंडार, उत्पादन और वितरण। तो छत्तीसगढ़ में जो बहुत सारे मिनरल्स हैं उनका क्या-क्या चीज, तो सबसे पहले उत्पादन, प्रोडक्शन, ठीक है, कितना परसेंट है, कितना प्रोडक्शन हुआ है, उत्पादन से संबंधित कई बार डिस्ट्रिक्ट का डेटा मिल जाता है तो वो, उनका डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट्स में वो मिनरल मिलते हैं और उसका भंडार कितना है।
तो राज्य में कितना अमाउंट भंडार है उसका, कितना परसेंट है, उतना कितना रैंकिंग है उसका, ये बेसिकली क्लियर है। तो ये हो गया क्या, खनिज संसाधन, मिनरल्स। अब नेक्स्ट क्या है, ऊर्जा, एनर्जी। अब एनर्जी में क्या क्या देखना है हमको, तो एक तो कोयले के बारे में पढ़ना है, ठीक है, तो कोयला का भंडारण देख लीजिएगा, कोयले का उत्पादन, वितरण सारा कुछ देख लीजिएगा, प्रकार, सब कुछ, उपयोग, एवरीथिंग। फिर है तापीय विद्युत शक्ति, थर्मल पावर के बारे में देखना है। तापीय विद्युत शक्ति, थर्मल पावर की कितना थर्मल पावर निकलता है, क्लियर है ये, कहाँ कहाँ से कितना कितना मेगावाट्स का प्रोडक्शन है, ये सारा डेटा। इसके साथ हाइडल को और जो अदर्स में एक भोरमदेव सह उत्पाद मिल जाएगा, भोरमदेव को जनरेशन, उसको भी साथ में देख लीजिएगा, बहुत थोड़ा सा है, कुछ एक्स्ट्रा नहीं, आपको ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ने वाला है। इसके बाद क्या है, <coughs> सॉरी, ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत, मतलब non conventional sources of energy जो है उसको देख लीजिएगा। फाइनली उद्योग, इंडस्ट्रीज। तो छत्तीसगढ़ में क्या देखना है, उद्योगों का विकास एवं संरचना। तो छत्तीसगढ़ में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट और उनका स्ट्रक्चर। अब स्ट्रक्चर किस आधार पर देखना है, तो बड़े, मध्यम, लघु एवं लघुत्तर उद्योग, लार्ज, मीडियम, स्मॉल और माइक्रो लेवल के जो इंडस्ट्रीज हैं, ठीक है, तो ऐसा संरचना या स्ट्रक्चर देखना है। इसके अलावा कृषि आधारित उद्योगों को देखना है, एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्रीज। फिर है वन आधारित उद्योग, फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज, और है खनिज आधारित उद्योग, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज। क्लियर है, तो ये टॉपिक इंक्लूसिव है। लास्ट में फाइनली क्या है, तो एक है परिवहन, ट्रांसपोर्टेशन के साधन, मतलब मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, एमओटी, परिवहन के साधन, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, और उसके बाद लास्ट में पर्यटन या टूरिज्म। तो कृषि, एग्रीकल्चर, वन, फॉरेस्ट, खनिज मतलब मिनरल्स। क्लियर है। तो ये मैंने क्या कर दिया है, तो पूरा का पूरा जो सिलेबस है उसको डिकोड कर दिया और बता दिया आपको कि किस किस सेक्शन से क्या क्या चीजें आपको देखनी है करके। ठीक है, चलिए भाई। अच्छा, एक चीज आप लोग को यहीं पे ऐड कर देता हूं मैं कि Competition Community की जो नई सीजीजीएस की बुक है, ठीक है, उसमें मेरा भी योगदान है। तो बेसिकली उस बुक में ना मैंने कोशिश की है कि मैक्सिमम चीज़ें जो हैं, जो कि ना सिर्फ प्री और मेंस दोनों में है, तो उन सभी चीज़ों को एक जगह पर आपको कलेक्ट कर दूं, वो भी लेटेस्ट डेटा जो कि अभी प्री में आपको काम में आने वाला है। क्लियर है। और एक उसमें आपको ओरिएंटेशन मिल जाएगा, तो मेंस में तो हंड्रेड परसेंट वो बुक काम में आने ही वाली है। तो आप चाहें तो उसको क्या कर सकते हैं, रेफर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो ये कुछ नहीं है, ये इंग्लिश में ही सिलेबस था। तो जो इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स होंगे, मैं बोर्ड के सामने से हट जाता हूँ, वो लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे। तो स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो वैसे इन लोग को syllabus जो है वो ध्यान में आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब थोड़ा सा क्या करते हैं अपन क्वेश्चंस के पैटर्न को देख लेते हैं कि कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, वर्ड लिमिट कितना होता है, क्वेश्चंस की संख्या क्या है करके। ठीक, तो सबसे पहले <clears throat> ज्योग्राफी है छत्तीसगढ़ का, ये पेपर नंबर पाँच के पार्ट थ्री में है, ये तो बता चुका हूं। अब देखिएगा बेसिकली जो पार्ट वन होता है वो 75 मार्क्स का होता है, पार्ट टू फिफ्टी का होता है और पार्ट थ्री जो होता है वो 75 का वंस अगेन। तो कुल कितना हो गया 75, 50, 75, कुल हो गया 200। तो कुल 200 मार्क्स का आपका मेंस का पेपर होता है। ठीक है, अब चूंकि ये पार्ट थ्री में है मतलब ये 75 मार्क्स का रहने वाला है। अब इसमें कैसे कैसे क्वेश्चंस आएंगे तो देखिएगा, <clears throat> सबसे पहले इसमें ना एक सेक्शन रहेगा जिसमें दो नंबर के क्वेश्चंस रहेंगे, फिर एक सेक्शन रहेगा जिसमें चार नंबर के, फिर आठ नंबर के और फिर पंद्रह। अब जो टू मार्कर क्वेश्चन है दो नंबर का, ऐसे कितने रहेंगे तो आठ। समझ में आया? फोर मार्क्स के कितने क्वेश्चन रहेंगे तो फाइव, आठ के कितने रहने वाले हैं तीन, और फाइनली पंद्रह। तो ध्यान आपको ये रखना है कि पंद्रह नंबर जो है इसका दो क्वेश्चन आपको मिलेगा जिसमें कि चॉइस रहेगी, आपको किसी एक को क्या करना है, सॉल्व कर देना है। क्लियर हो गई ये बात? तो समझिए मैंने क्या कहा, फिर से आपको बता दूं। मैंने ये कहा कि दो नंबर के कितने क्वेश्चन रहेंगे आठ, चार के रहेंगे पांच, आठ के रहेंगे तीन और पंद्रह का रहेगा एक। ठीक है, अब समझिएगा टोटल बात करूं तो दो नंबर के आठ क्वेश्चन मतलब दो नंबर वाला जो क्वेश्चन का सेक्शन है वो सोलह मार्क्स का हो जाएगा। चार नंबर का पांच है मतलब अगला जो सेक्शन है फोर मार्कर क्वेश्चन वाला ये बीस नंबर का हो जाएगा। फिर एक सेक्शन जो है जिसमें आठ नंबर के क्वेश्चन आएंगे, तीन रहेंगे तो आठ तिया चौबीस, चौबीस नंबर का हो जाएगा। और पंद्रह के दो में से एक करने हैं तो एक हुआ ये, तो कुल जोड़ दीजिए हो जाएगा कितना पचहत्तर। तो दो नंबर के आठ क्वेश्चन, चार के पांच, आठ के तीन, पंद्रह का एक, ये रहेगा क्या क्वेश्चन का पैटर्न इस पेपर नंबर पांच के पार्ट थ्री में से। अब वर्ड लिमिट की बात करूं तो दो नंबर का जो क्वेश्चन है ना उसका वर्ड लिमिट रहता है थर्टी वर्ड्स, चार नंबर का जो क्वेश्चन है उसका वर्ड लिमिट है सिक्सटी, आठ का है हंड्रेड और पंद्रह जो है उसका कितना है वन सेवेंटी फाइव। ठीक है, तो ये ऑलरेडी मैं पुराने वीडियो में भी आपको बता ही चुका हूं कि कितने कितने वर्ड्स जो हैं वो पर मार्क्स का जो क्वेश्चन रहता है उसके हिसाब से रहते हैं। तो टू मार्कर है तो थर्टी वर्ड्स, फोर है तो सिक्सटी, एट है तो हंड्रेड और फिफ्टीन है तो वन सेवेंटी फाइव। अगर नंबर ऑफ लाइंस की बात करूं तो थर्टी वर्ड्स वाला जो क्वेश्चन है लगभग इसमें चार लाइन मिलेगी, सिक्सटी में लगभग छः लाइन, हंड्रेड में टेन और वन सेवेंटी फाइव में बीस से पच्चीस। अब देखिए ये जो नंबर ऑफ लाइंस है ये बड़ा सब्जेक्टिव टॉपिक है। अलग अलग ईयर्स में मैंने देखा है कि क्वेश्चंस में नंबर ऑफ लाइंस जो है उनकी संख्या में कभी कमी हुई है, कभी वृद्धि, मतलब कभी कम हो गए कभी बढ़ गए। लेकिन एक चीज को आपको ध्यान में रखना है कि वर्ड लिमिट तो वही है ना, तो मैं आपको 5 लाइन दूं चाहे 6 लाइन दूं, मैक्सिमम वर्ड लिमिट जब 30 है तो आपको 30 वर्ड्स में लिखना है। अब हर एक क्वेश्चन में वर्ड तो गिन नहीं सकते आप, लेकिन अप्रॉक्सीमेटली मान के ऐसा चल सकते हैं कि एक लाइन में अपन 10 वर्ड लिखते हैं तो 30 अपन को 3 लाइन में लिख लेना चाहिए। लेकिन कई बार क्या है, मैप वैप बनाने का जरूरत पड़ता है, इसलिए लाइन आपको एक्स्ट्रा रहती है आपके पास, ठीक है। तो ध्यान आपको रखना है कि लाइन कितना भी बढ़ जाए, ऐसा मत बोलना अरे सर अब जो 175 वर्ड्स वाला आंसर है 15 नंबर वाला, अब उसके लिए तो हम लोग को बहुत ज़्यादा लाइन मिल गया है, मतलब हम लोग को 50 लाइन मिल गया है, तो अब कैसे करें। अरे कैसे करोगे क्या, वर्ड लिमिट थोड़ी बदल गया है, 175 वर्ड्स है, तो आप लोग क्या करिए, वर्ड लिमिट को कंप्लाई करिए, 200 लाइन मिल जाए, क्या दिक्कत है। क्लियर है ये। चलिए अब बेसिकली क्या है, पिछले जो 3 इयर्स के क्वेश्चन पेपर है उनको मैंने क्या किया है, थोड़ा सा एनालाइज करके देखा। 2021 का क्वेश्चन पेपर, 2020 का क्वेश्चन पेपर और 2019 का। अब ये एनालिसिस मैंने क्यों किया, ये किया आपके बेनिफिट के लिए, ताकि आपको पता चले कि मेंस का जो पेपर है छत्तीसगढ़ ज्योग्राफी का, उसके जो 3 सेक्शन हैं, फिजिकल, इकोनॉमिक और ह्यूमन, इन सेक्शन में से किस किस सेक्शन से कितने कितने क्वेश्चंस जो हैं वो आए हैं, ठीक है। तो पहले बेसिकली मैं आपको बता दूं कि ये जो प्राकृतिक या फिजिकल ज्योग्राफी है, अगर सिर्फ सिर्फ इसी की बात करें तो फिजिकल ज्योग्राफी जो है इसमें से 2 नंबर के कितने क्वेश्चन देखने को मिले, पेपर जो है 2021 का ही है, तो 2 नंबर के आपको कितने क्वेश्चन, तो 5 क्वेश्चन। 4 नंबर के अगर मैं कहूं तो 4 क्वेश्चन देखने को मिले। 8 नंबर की अगर मैं बात करूं तो सिर्फ और सिर्फ 1 क्वेश्चन। क्लियर है। अब जरा मार्क्स को आप देखो तो फिजिकल जो ज्योग्राफी है 2 नंबर के 5 क्वेश्चन मतलब 10 मार्क्स, 4 के 4 मतलब 16 और 8 के 1 तो 8, तो 10 और 16 हो गया कितना, 26, 26। और 26 में आप 8 को जोड़ दो, अप्रोक्सीमेटली कितना हो गया, 34। ठीक है भाई, 26 में आप 10 जोड़ोगे, सॉरी 8 जोड़ोगे तो 34 ही आएगा कि नहीं, ठीक है ना। अब पूरा पेपर कितने मार्क्स का है, 75, ध्यान में रखना। तो 75 में से लगभग 35 मार्क्स तो सिर्फ फिजिकल ज्योग्राफी से आया है। इकोनॉमिक की अगर मैं बात करूं तो 2 नंबर के कितने क्वेश्चन आए हैं, 3। 4 मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आया है, 8 वाला एक क्वेश्चन आया है। अब 15 में 2 थे ना, मतलब 15 में ऑप्शन था, तो बेसिकली 15 का एक ऑप्शन आया था इकोनॉमिक ज्योग्राफी से। तो इकोनॉमिक ज्योग्राफी में 3 क्वेश्चन 2 मार्क्स के, मतलब 3 दूनी कितना हो गया, 6 नंबर।
उसके बाद फोर मार्कर, तो फोर मार्कर अगर अपन देखें तो एक क्वेश्चन तो हो गया चार, एट मार्कर का हो गया तो फिर से एक तो हो गया आठ, और पंद्रह तो मान लीजिए ये पंद्रह। क्लियर है ये बात? अब जरा जोड़िए तो कितना हो गया, छः और चार दस, दस और आठ हो गया अट्ठारह, और अट्ठारह और पंद्रह अप्रोक्सीमेटली मेरे हिसाब से थर्टी थ्री आना चाहिए। तो थर्टी थ्री मतलब अगर इस पेपर में अगर आपने पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आर्थिक वाला सॉल्व कर लिया होता तो आप देख रहे हो कि पेपर में लगभग इकोनॉमिक ज्योग्राफी और फिजिकल ज्योग्राफी इक्वली इंपॉर्टेंट है, दोनों का महत्व जो है लगभग बराबर है। अगर पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आप इकोनॉमिक ज्योग्राफी या आर्थिक भूगोल से सॉल्व करेंगे तब। ठीक है। मानव भूगोल की बात करूं ना तो एक क्वेश्चन आया आठ नंबर का, मतलब ये हुआ आठ, और पंद्रह का एक ऑप्शन था, तो चाहे तो पंद्रह आप इसमें से बनाते, चाहे तो पंद्रह आप इसमें से बनाते। मतलब सीधा सीधा अगर बात की जाए तो पंद्रह वाला क्वेश्चन तो ऑप्शनल है, दो में से एक करना है, बाकी इधर तो कंपल्शन है। क्लियर है कि नहीं भाई? पचहत्तर नंबर का पेपर है और पचहत्तर नंबर का जो पेपर है उस पेपर में से पंद्रह नंबर में ऑप्शन मिल रहा है, बाकी साठ नंबर का तो कंपल्शन है ना। पंद्रह नंबर का जो क्वेश्चन है इसके लिए दो ऑप्शन है, बाकी साठ के लिए क्या है, क्वेश्चन दिया है, आंसर को लिखिए। तो बाकी साठ नंबर में से सिर्फ आठ, एट जो है वही आया है मानव से या ह्यूमन ज्योग्राफी, मतलब ह्यूमन ज्योग्राफी से कंपलसरी वाले जो क्वेश्चन है उसमें सिर्फ एक क्वेश्चन है आठ मार्क का जो कि आपको करना था, और पंद्रह में तो ऑप्शन था, चाहे ह्यूमन या मानव भूगोल का करो, चाहे आर्थिक या इकोनॉमिक ज्योग्राफी का करिए। तो बेसिकली इस एनालिसिस से ये पता चलता है कि 2021 का जो वर्ष था उस वर्ष में, या 2021 का जो मेंस हुआ था उस मेंस में इकोनॉमिक ज्योग्राफी, सॉरी प्राकृतिक मतलब फिजिकल ज्योग्राफी और आर्थिक मतलब इकोनॉमिक ज्योग्राफी, ये दोनों जो ज्योग्राफी के सेक्शंस थे ये बहुत ही ज्यादा क्या थे, इंपॉर्टेंट। क्लियर है? ह्यूमन ज्योग्राफी से इतना ज्यादा वेटेज जो है नहीं। अच्छा, अब इसके बाद 2020 का जो पेपर है इसका एनालिसिस देखते हैं अपन। 2020 का जो मेंस रहा, ठीक है, प्राकृतिक भूगोल फिजिकल ज्योग्राफी से दो नंबर के तीन क्वेश्चन आए, चार मार्क्स के कितने क्वेश्चन आए हैं, दो, आठ का एक आया है और पंद्रह का एक ऑप्शन भी आया था इसमें से। तो तीन मार्क्स, सॉरी तीन क्वेश्चन आए दो मार्क्स के, मतलब कुल हो गया ये सेक्शन छह नंबर का।
फिर चार क्वेश्चन आए, चार मार्क्स के कितने क्वेश्चन आए, दो, दो नंबर वाले तीन आए थे तो छह, चार नंबर वाले दो आए हैं तो हो गए आठ, और एट मार्कर जो क्वेश्चन है आठ नंबर वाला वो कितना आया है, एक, तो फिर से हो गया आठ। क्लियर है ये, ठीक है भाई। और पंद्रह का एक आया है, तो अगर आप पंद्रह इसमें से सॉल्व करते तो पंद्रह नंबर का ये क्वेश्चन, तो आठ और दूनी सोलह और छह क्या हो गया बाईस, और पंद्रह कितना हो गया सैंतीस। मतलब मैक्सिमम अगर सारे क्वेश्चंस को आप सॉल्व करते तो थर्टी सेवन मार्क्स के क्वेश्चन जो है वो आपको दिए हैं कहाँ से, फिजिकल ज्योग्राफी से, प्राकृतिक वाला जो सेक्शन है। इकोनॉमिक ज्योग्राफी, आर्थिक भूगोल, चार क्वेश्चन आए हैं फिर से दो नंबर वाले, मतलब आठ नंबर हो गया। चार नंबर वाले कितने क्वेश्चन आए हैं, दो, तो फिर से कितना नंबर हो गया आठ नंबर, तो दो वाले चार तो आठ नंबर, और चार नंबर वाले दो क्वेश्चन तो फिर से आठ। फिर आठ मार्क्स वाले कितने आए हैं, दो, तो सोलह, तो सोलह सोलह कितना हो गया जरा गिनिए, तो सोलह और सोलह हो गया बत्तीस, थर्टी टू। अगर पंद्रह यहां से करते तो पंद्रह, अगर तो पंद्रह या तो यहां से करोगे या तो यहां से करोगे, तो मैं टोटल बता रहा हूं इसलिए जोड़ देता हूं। मतलब कंपलसरी सेक्शन से अगर मैं कहूं तो थर्टी टू मार्क्स का आया ही था, प्लस पंद्रह अगर आप पंद्रह यहां से करते तो। अब आप लोग देखिए मानव भूगोल, तो दो नंबर का एक क्वेश्चन आया है, चार नंबर का एक, मतलब सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन ह्यूमन ज्योग्राफी से आया है। अब चूंकि ये दो नंबर और चार नंबर में है तो ऑलरेडी पिछले वीडियोस में भी बता चुका हूं और यहां भी बताया हूं आपको, मैं यहां पर बता रहा था कि आपको ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ किसमें मिलेगा, पंद्रह नंबर वाले क्वेश्चन में। दो नंबर वाले में, चार नंबर वाले में, आठ नंबर वाले में किसी प्रकार का कोई ऑप्शन नहीं है। क्वेश्चन दिया है, आप क्वेश्चन को सॉल्व करिए। पंद्रह में दो रहेंगे जिसमें से एक बनाना है। क्लियर है ये बात? ठीक। तो इकोनॉमिक और फिजिकल फिर से यहां पर इंपॉर्टेंट है। कंपलसरी क्वेश्चंस की बात करूं तो 2021 में मानव भूगोल से आठ नंबर का आया था, 2020 में मानव भूगोल ह्यूमन ज्योग्राफी छह नंबर का आया है। अब फाइनली आ जाते हैं 2019 का पेपर। 2019 का जो पेपर है उसको अपन ध्यान से देखेंगे तो ये पाएंगे कि प्राकृतिक भूगोल जो है, फिजिकल ज्योग्राफी, दो नंबर के कितने क्वेश्चन आए हैं, दो, मतलब हो गया चार। चार नंबर का एक क्वेश्चन आया है मतलब हो गया चार, और आठ के कितने आए हैं, दो, तो हो गया सोलह। तो दो के दो क्वेश्चन, चार वाला एक क्वेश्चन और आठ मार्क्स वाले दो क्वेश्चन, तो चार और चार आठ और सोलह कितना हो गया, ट्वेंटी फोर।
क्लियर है ये? ठीक है। आर्थिक या इकोनॉमिक ज्योग्राफी, दो नंबर वाले पाँच क्वेश्चन, दो नंबर वाले कितने क्वेश्चन? पाँच, मतलब कुल कितना नंबर हो गया यार? दस। ठीक है। फिर चार वाले कितने क्वेश्चन? तीन क्वेश्चन, मतलब बारह। एट मार्कर कितना क्वेश्चन है? वन, तो ये हो गया आठ। और फिफ्टीन मार्कर वाला एक क्वेश्चन। बेसिकली इस ईयर जो है ना, पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन आर्थिक भूगोल से आया था और पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन एज एन ऑप्शन दिया था, जो कि सामान्य तौर पर ज्योग्राफी से रिलेटेड नहीं था, जहाँ तक मेरे को ध्यान में आ रहा है। तो छत्तीसगढ़ राज्य के प्रमुख जनजाति समूह कौन से हैं और विशेष पिछड़ी जनजातियों के ऊपर क्वेश्चन आया था।
तो आप देखेंगे यहाँ पर कि 10 और 12 हो गया 22 और 8 हो गया कितना? 30 और 15 अगर इसमें से करते हैं तो 45। अब मानव भूगोल ह्यूमन ज्योग्राफी की बात करें तो दो नंबर का एक क्वेश्चन दो, चार नंबर का एक क्वेश्चन चार, फिर से छः। मतलब आपने देखा होगा पिछले तीन इयर्स में ह्यूमन ज्योग्राफी जो है उसका इंपॉर्टेंस बहुत कम रहा है। तो मानव भूगोल यूँ अगर आप देखोगे ना बहुत ज़्यादा फैक्चुअल है, बहुत ज़्यादा फैक्चुअल है। लेकिन एग्जामिनेशन में अगर आप देखोगे तो ज्योग्राफी का पेपर है, उसमें एक में छः नंबर का आ रहा है, एक में आठ नंबर का आ रहा है। हालाँकि मैं आपको बता दूँ कि ज्योग्राफी वाला जो पेपर है, पेपर नंबर पाँच, पेपर नंबर फाइव, उसका जो पार्ट वन है इकोनॉमी, तो इकोनॉमी वाले सेक्शन में भी कई बार जो है जनसंख्या का जो क्वेश्चन है वो देखने को मिल जाता है दो चार नंबर का। तो भी आप देखोगे तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस हमको देखने को नहीं मिल रहा है। तो आपको ध्यान में ये रखना है कि ज्योग्राफी में अगर आप एक स्ट्रैटेजी बना रहे हैं अधिक से अधिक नंबर लाने की, तो सबसे पहले आपको फिजिकल ज्योग्राफी वाला जो सेक्शन है उसको स्ट्रॉन्ग करना है। फिजिकल ज्योग्राफी वाला क्वेश्चन उसको क्या करना है? स्ट्रॉन्ग करना है। इसके बाद इकोनॉमिक ज्योग्राफी पर आइएगा। आखिरी में ह्यूमन ज्योग्राफी जितना मैक्सिमम कर सके उतना करिएगा। अब फिजिकल ज्योग्राफी जो है ना, उसमें मैं आपको कुछ चीज़ों को बताना चाहूँगा। सबसे पहले कुछ चैप्टर्स बताता हूँ जिसमें से रिपीटेटिवली मैंने क्वेश्चन देखे हैं। एक है फिजिकल डिवीजन। तो फिजिकल डिवीजन या भौतिक विभाग वाला जो चैप्टर है ना, हमेशा से उसमें क्वेश्चन आते रहे। छोटे-छोटे जो विभाग हैं या छोटे-छोटे फिजिकल डिविजन्स होते हैं उनको उठा के दो नंबर में पूछता है, कभी ज़्यादा नंबर में भी पूछता है। तो फिजिकल डिवीजन वाले क्वेश्चन चैप्टर से क्वेश्चंस हमेशा एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दूसरा अगर आप देखोगे ना तो जो ड्रेनेज सिस्टम, नदी वाला जो चैप्टर है उसमें से क्वेश्चंस आप हमेशा एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो फिजिकल ज्योग्राफी में दो ये चैप्टर तो आप हंड्रेड परसेंट मान के चलो क्वेश्चन आना अच्छा है, हर मेंस में देखा है मैंने। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
क्लियर है? इसके अलावा जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर या मैं कहूं भूगर्भिक संरचना, तो इस चैप्टर से मैंने बहुत ज्यादा क्वेश्चंस को लगातार नहीं देखा है, तो इसका इंपॉर्टेंस उतना ज्यादा नहीं है। फिर क्या है सॉइल, तो सॉइल से क्वेश्चन आपको बार-बार देखने को मिलेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक चैप्टर क्या है क्लाइमेट, तो क्लाइमेट से चैप्टर बार-बार तो नहीं, लेकिन हाँ पिछले तीन साल में एक दो क्वेश्चन मैंने देखे हैं। क्लियर है ये? तो जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर, भूगर्भिक संरचना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक ठाक इंपॉर्टेंट है। सॉइल और क्लाइमेट, हाँ इनमें से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। और फॉरेस्ट से संबंधित क्वेश्चन आपको जरूर हर साल देखने को मिलेंगे। तो इन दोनों टॉपिक्स पे बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन रखना। फॉरेस्ट, तो अगर मैं प्रायोरिटी कहूँ ना, तो प्रायोरिटी ये है, ये physical division, drainage system, forest, ये प्रायोरिटी है फर्स्ट। सेकंड प्रायोरिटी में सॉइल, क्लाइमेट आना चाहिए, और लास्ट प्रायोरिटी होना चाहिए जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर, भूगर्भिक संरचना। कंसेप्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, but examination point of view से मैं नंबर्स में बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये फिजिकल हुआ। अब फिजिकल ज्योग्राफी में आंसर राइटिंग के क्या टिप्स है, तो याद रखिएगा फिजिकल ज्योग्राफी में मैप जो होता है ना वो आत्मा है किसी भी आंसर की। फिजिकल ज्योग्राफी में सामान्य तौर पर मैं कह दूं कोई भी क्वेश्चन जो है वो आप मान लो मैप में के बिना जो है वो इनकम्प्लीट है। तो फिजिकल ज्योग्राफी में हमेशा क्या करिएगा, कोशिश करिएगा मैप बनाने की। एक बात और, अगर थर्टी वर्ड्स का क्वेश्चन है जिसमें चार लाइन है तो भी उसमें मैप बनाना है। एग्जाम्पल के लिए एक क्वेश्चन इसी बार आया हुआ था, पूछा था कन्हार नदी जो है उसका उद्गम और उसको प्रवाह के बारे में बताइए। तो भैया थोड़ा सा तो बता ही सकते हो ना, पूर्वी बघेलखंड का मैप बना के ऐसा चार लाइन में बन जाएगा बहुत ईजिली। पूर्वी बघेलखंड नहीं, सरगुजा संभाग पूरा पूरा, पूर्वी बघेलखंड आधा कटा हुआ दिखेगा, ठीक है। तो सरगुजा संभाग, सरगुजा डिवीजन बना लिए। अब यहाँ से नदी निकाल के दिखा सकते हैं ना कन्हार। तो बेसिकली होता क्या है, फिजिकल ज्योग्राफी में मैप्स का बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे ना सिर्फ आपका आंसर अट्रैक्टिव दिखता है बल्कि कंप्लीट दिखता है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या है मैप के रहने से कि बहुत सारे पॉइंट जो कि आप लिखते हैं, जैसे उद्गम यहाँ पे लिखते हैं तो आप डायरेक्ट यहाँ पर दिखा सकते हो, समझ में आया। लंबाई यहाँ लिखते हो उसके जगह यहाँ लिख सकते हो। तो होता क्या है, मैपिंग से कंटेंट लिखने वाला जो रहता है ना वो भी कम हो जाता है। क्लियर है ये बात? तो फिजिकल ज्योग्राफी में ध्यान रखिएगा, सबसे पहले मैप को बनाना है। एक चीज, एक चीज और ध्यान रखना है, आंसर को कैसे लिखना है, टू द पॉइंट, अननेसेसरी जो है उसको नहीं घुमाना है। एग्जाम्पल के लिए क्वेश्चन मैंने बताया ना, कन्हार का उद्गम और उसके प्रवाह को बताना है, तो आपका दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, एक उद्गम दूसरा प्रवाह। पहले इनको डील करिए, उसके बाद जगह बच जाए तो एक दो फैक्ट एक्स्ट्रा ऐड कर दिए, इसकी लंबाई कितनी है। अब प्रवाह में तो खैर लंबाई आ ही जाएगी, प्रवाह में एक चीज और पता चल जाएगा कि इसका बॉर्डर बनाती है, ठीक है। उद्गम, ठीक। अब बेसिकली एक दो सहायक नदियों के एग्जाम्पल के तौर पर दे सकते हैं। तो जितना पूछा जाए उतना बताइए, अननेसेसरी का डिटेलिंग जो है आप अपने आंसर में मत डालिएगा। क्लियर है? अच्छा, ऐसे क्वेश्चन में एक पॉइंट और डाल सकते हैं, तट पर शहर, लोकेशन ऑन द बैंक करके, ठीक, डीपा डी है इसके बैंक्स पर, ध्यान में रखिएगा आप लोग। तो ये फिजिकल ज्योग्राफी के आंसर राइटिंग का था। फिजिकल ज्योग्राफी के बाद मैं क्या करता हूँ, इकोनॉमिक ज्योग्राफी बताता हूँ आप लोग को। इकोनॉमिक ज्योग्राफी वाला जो सेक्शन है ना, उसमें एग्रीकल्चर, इरिगेशन, इससे संबंधित क्वेश्चन साधारणतः आपको देखने को मिल ही जाएंगे, ठीक है। मिनरल्स, इंडस्ट्रीज और एनर्जी, इसमें मिनरल्स वाला सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर साल इससे क्वेश्चन लगभग आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक। इंडस्ट्रीज का इंपॉर्टेंस ठीक ठाक है, एनर्जी वाला जो सेक्शन है उसका भी इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक ठाक है। क्लियर हो गया ये। अगला इसी में क्या था, ट्रांसपोर्टेशन, और साथ में क्या था, टूरिज्म। तो टूरिज्म से क्वेश्चन हर साल देखने को मिलता है भाई। ट्रांसपोर्टेशन जो है ये टॉपिक उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, माइल्ड है इसका इंपॉर्टेंस एकदम। मैंने अभी तक एक ही क्वेश्चन नेशनल हाईवे 153 एक बार पूछा था बस, उसके अलावा विशेष टाइप से नहीं पूछा हुआ है। अब इकोनॉमिक ज्योग्राफी के आंसर्स की अगर हम बात करें तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, डेटा और साथ में मैप। तो इकोनॉमिक ज्योग्राफी वाला जो सेक्शन है ना, इस सेक्शन में आपको ध्यान ये रखना है कि आपके पास लेटेस्ट डेटा होना चाहिए इकोनॉमिक सर्वे से या किसी दूसरे रिपोर्ट से, जो कि आपके आंसर को सही बनाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, कोयले का उत्पादन भंडारण से संबंधित अगर प्रश्न है तो उत्पादन और भंडारण का लेटेस्ट डेटा जो है आपके पास होना चाहिए, जिसको आप क्या करेंगे, आंसर में डालेंगे। क्लियर है ये बात। इसके अलावा अगर उसमें वितरण भी पूछा है तो वितरण को मैप पर दर्शाइएगा। तो जैसे फिजिकल ज्योग्राफी में सिर्फ मैप इंपॉर्टेंट हुआ करता था, इकोनॉमिक ज्योग्राफी में न सिर्फ मैप इंपॉर्टेंट है बल्कि डेटा इंपॉर्टेंट रहेगा। क्लियर है बात। जैसे कृषिगत फसलों का वितरण पूछा है, एग्रीकल्चरल क्रॉप्स का डिस्ट्रीब्यूशन, बताओ भाई कहाँ कहाँ पे क्या क्या उत्पादन होता है, तो इसको आप किसके माध्यम से बताएंगे, मैप के माध्यम से। डन। तो इस प्रकार से इकोनॉमिक ज्योग्राफी जो है उसके आंसर्स होने चाहिए। इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं एग्रीकल्चर इरिगेशन, मिनरल, टूरिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे तीन से तो हर साल क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसके अलावा इंडस्ट्रीज और जो अपना ये है क्या बोलते हैं एनर्जी वाला है, इसमें से ये माइल्ड इंपॉर्टेंस है, इसका देखने को मिल सकता है। ट्रांसपोर्टेशन जो है वो बहुत कम इसका इंपॉर्टेंस है। इकोनॉमिक ज्योग्राफी में कोई टॉपिक मैं मिस तो नहीं कर रहा हूँ, नहीं पर देख लेता हूँ। इकोनॉमिक ज्योग्राफी में कृषि, खनिज, ऊर्जा, उद्योग, बस इतना ही है, ठीक नहीं है, नहीं कर रहा हूँ कोई मिस। इसके बाद क्या है लास्ट में, ह्यूमन ज्योग्राफी। ह्यूमन ज्योग्राफी जो है साधारण तौर पर इसमें क्वेश्चंस आते हैं रैंकिंग के, कि फॉर एग्जाम्पल ऐसे पांच डिस्ट्रिक्ट बताइए जिनमें जो विमेन लिटरेसी है, महिलाओं की जो साक्षरता है वो 80% से अधिक हो, 50 से अधिक हो, 60 से, ऐसा कुछ भी, या टॉप थ्री बता दो महिला साक्षरता में। तो इसमें आपको मैप काम में आएगा। पूरे ज्योग्राफिक चैप्टर में मैप तो बनाना चाहिए आंसर राइटिंग में। क्लियर है? तो ये थोड़ा सा मैंने आपको अप्रोच बता दिया आंसर राइटिंग का। 2021 का जो पेपर है ना, उसको अपन देख लेते हैं। पहला जो सेक्शन है ये 30 वर्ड्स का सेक्शन है। थोड़ा सा मैं आपको बताता भी कि क्या आपको डालना था। अब पहला जो क्वेश्चन आया था 30 वर्ड्स का, वो पूछा हुआ था क्या केशकाल स्कार्प, कि केशकाल कार्प स्कार्प जो है इसकी विशेषता बताइए, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स। तो बेसिकली यहाँ पर आपको थोड़ा सा ना फोकस करना पड़ेगा, क्या पूछा है, कैरेक्टरिस्टिक्स, विशेषता। तो आपके आंसर में पहली ही लाइन से उसकी विशेषताओं को आपको डील करना चालू कर देना है कि कैसी ढलान है, खड़ी है, कैसे चट्टानों से बनी है। तो स्कार्प जो संरचना होती है सामान्य तौर पर आग्नेय चट्टान इग्नियस रॉक से बनती है, वो क्लियर है। ये पॉइंट्स आने चाहिए थे, ठीक है। ऐसी उसकी क्या है विशेषता है। और मैप के माध्यम से आपको क्या करना था, इसे दिखाना था। मैप यहाँ पर आप दंडकारण्य प्लेटू या बस्तर संभाग का मैप बना सकते थे। क्लियर है। अब अगला, छत्तीसगढ़ में कड़प्पा समूह के जो शैल है वो कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन पूछ रहा है। तो यहाँ पर एक मैप तो चाहिए ही चाहिए, कहाँ कहाँ पर। मैप बनाने के बाद आप मैप में फिजिकल मैप बना दिएगा छत्तीसगढ़ का और बता दीजिएगा कहाँ पर मिलता है। अगर डिटेल में पता है तो आप डिस्ट्रिक्ट वाइज भी बता सकते हैं। अगर गड़बड़ हो रहा है, डिटेल नहीं पता है, तो एटलीस्ट डिवीजन वाइज या फिजिकल डिवीजन वाइज। डिवीजन मतलब संभाग, कौन से संभाग में मिलता है नहीं, और फिजिकल डिवीजन मतलब भौतिक विभाजन के हिसाब से कहाँ मिलता है कहाँ नहीं, इतना तो एटलीस्ट बता ही दीजिएगा। फिर वही कन्हार नदी के प्रवाह क्षेत्र को बताइए, तो इसमें डेटा भी चाहिए और साथ में क्या चाहिए, मैप। क्लियर है? तो थोड़ा सा ना आप लोग प्रैक्टिस करिए छोटे-छोटे लाइंस में भी मैप्स को बनाने का, तो आपको ध्यान में रहेगा। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में अधिकतम वर्षा किन क्षेत्रों में होती है। इसके लिए बेसिकली आपको डेटा निकालना होगा वार्षिक वर्षा का, ईयरली प्रेसिपिटेशन का डेटा जो है वो आपको मिल जाएगा। कहाँ से मिलने वाला है, तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट के वेबसाइट में चल देना, वहाँ से मिल जाएगा। हर साल का आप एटलीस्ट तीन डिस्ट्रिक्ट जहाँ पर मैक्सिमम रेनफॉल हुआ है उसका डेटा निकाल कर रखिए। क्लियर है? तो आपके आंसर जो है इसमें दो पोर्शंस होना चाहिए। पहला जो पोर्शन है जिसमें ईयर वाइज बताओगे मैक्सिमम कहाँ कहाँ हुआ है, और दूसरा जो पोर्शन रहेगा सामान्य तौर पर। अब सामान्य तौर पर अधिकतम वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है, तो एक तो दंडकारण्य का पठार है, इसके अलावा रायगढ़ वाला एरिया है और जशपुर सामरी पाट, ये मैक्सिमम वर्षा का क्षेत्र है। क्लियर है ये? और उसके बाद आप करंट ईयर या जो लेटेस्ट ईयर रहेगा उसका डेटा बताना कि इन तीनों डिस्ट्रिक्ट में मैक्सिमम रेनफॉल हुआ है। क्लियर है? और ये जो डेटा है आप चाहें तो इसको मैप के माध्यम से दर्शाएंगे तो और बहुत शानदार लगने वाला है।
फिर भैंसादरहा अभ्यारण्य की स्थिति एवं मुख्य विशेषताएं। अब देखिए यहाँ पर दो कीवर्ड्स मिल जाएंगे, एक तो स्थिति लोकेशन मतलब बताना है कहाँ पर है, दूसरा क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, क्या विशेषताएं हैं इसकी, क्यों फेमस है भाई, ठीक है। तो ये तो सीधा फैक्चुअल क्वेश्चन है। फिर टिन का उत्पादन जो है और वितरण, इसको लिखिए। उत्पादन मतलब प्रोडक्शन, तो आपको डेटा चाहिए। वितरण मतलब डिस्ट्रीब्यूशन, तो डिस्ट्रीब्यूशन जो है इसको आप मैप के माध्यम से बताइएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, जशपुर पाट जो एरिया है इसमें कौन-कौन सी तिलहन फसल होती है। तो इसमें एग्रीकल्चर में जो कृषिगत फसलें हैं उसमें आप जब तिलहन पढ़ोगे तो तिलहन की फसलें उसमें आप देख लेना पाट एरिया जो है उस पाट एरिया में से कौन-कौन सी फसल रैंक में आ रही है, उन्हीं फसलों को आपको नाम को लिखना है। फिर आप बता सकते हैं कि ये जो जिला है उसका रैंक एक्स फसल में वन है, वाई फसल में टू है करके। इस प्रकार से आप लोग इस आंसर को अप्रोच करिएगा फैक्ट के साथ, मतलब समझ में आया ना। तो इसमें क्या होगा ना, आपके आंसर पे एक प्रभाव पड़ने वाला है कि अच्छा जशपुर जो है इसके उत्पादन में फर्स्ट रैंक पर है, सेकंड पर है। तो सिर्फ नाम नहीं लिख के आ जाना है कि यहाँ पे बहुत सारा, अ, रामतिल होता है ऐसा करके, ठीक है। तो रैंक बताइएगा कि इसके प्रोडक्शन में इतना है और वो भी कौन से फसल, तिलहन, ऑयल सीड्स की बात हो रही है। अगला है तालागांव में स्थित जो प्राचीन मंदिर हैं उनके सांस्कृतिक महत्व को लिखिए। तो तालागांव सबको पता है, कौन सी नदी के तट पर है पता है, लेकिन जबरदस्ती इसमें घोरन मत पारते रहना कि कहाँ पर है, कौन सी नदी के तट पर। क्यों? क्योंकि आपके पास चार लाइन है और आपके क्वेश्चन का थीम क्या है, मंदिरों का सांस्कृतिक महत्व बताना है। तो जो टेम्पल्स हैं उनका क्या सिग्निफिकेंस है कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से, समझ में आया, कैसा स्थापत्य है, किस काल से संबंधित है, ऐसे टाइप से आपको फैक्ट्स जो है उनको उठाकर डालना है। तो मैंने वही कहा, क्वेश्चंस हमेशा आप समझिए कि क्या पूछना चाह रहे हैं, क्वेश्चंस का अंडरस्टैंडिंग बहुत जरूरी है, तो आंसर गलत करके आओगे। फिर छत्तीसगढ़ में मैकल सीरीज, अब ये चार नंबर के क्वेश्चन है। छत्तीसगढ़ में मैकल श्रेणी जो है इसके भौतिक स्वरूप का वर्णन कीजिए। तो फिजिकल फीचर मैकल श्रेणी का आपको बताना है, भौतिक रूप से, फिजिकल रूप से इसका स्वरूप कैसा है, फीचर कैसा है, मतलब कहाँ पर ज्यादा ऊंचा है, कहाँ पर कम ऊंचा है, औसतन ऊंचाई कहाँ पर है, किस प्रकार की इसकी संरचना है, कैसे चट्टानों से बना हुआ है, ऐसे टाइप के फैक्ट्स जो है आपको निकालने पड़ेंगे। बिना मैप के आपका आंसर अधूरा रहेगा, आपको मैप के माध्यम से बताना पड़ेगा छत्तीसगढ़ में मैकल श्रेणी का विस्तार कहाँ पर है, ठीक है। फिर छत्तीसगढ़ में लौटते हुए मानसून से वर्षा जो है इसके वितरण को समझाइए। तो बेसिकली छत्तीसगढ़ में ठंड के समय जो वर्षा होती है, टेक्निकली देखा जाए तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस से होती है। ये आंसर पीएससी लिया भी है पश्चिमी विक्षोभ करके। यहाँ पर चलो लौटता मानसून दिया है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, मान लेते हैं लौटता मानसून, लेकिन आंसर क्या लिया है प्री में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, पश्चिमी विक्षोभ। अब इससे वर्षा का वितरण तो आपको बताना पड़ेगा पूर्वी बघेलखंड में कितना होता है, जशपुर सामरी पाट में, महानदी बेसिन में, दंडकारण्य के पठार में कितनी वर्षा होती है, ऐसा आपको बताना पड़ेगा। थोड़ा सा सर्च करेंगे तो ये डेटा मिल जाएगा आपको ग्रंथ अकेडमी में। क्लियर है? नहीं मिल पाएगा ना तो मेरे को फोन करना, हेल्प कर दूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है।
चलिए, पैरी परियोजना। तो पैरी परियोजना की विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स। तो पैरी जो परियोजना है इसकी विशेषता बताइए भाई, कौन जिला, कौन नदी, कितनी क्षमता, अब इस परियोजना में क्या बिजली बनती है, तो ऐसी चीजों को आपको बताना पड़ेगा, मैप के माध्यम से दर्शाना भी पड़ेगा इसकी स्थिति कहाँ पर है। क्लियर है ये? ठीक। अच्छा, ये वाला जो क्वेश्चन था ना, वर्षा का वितरण, इसमें क्या करिएगा, आप चाहें ना तो एक मैप के माध्यम से वर्षा का वितरण दर्शा भी सकते हैं। छत्तीसगढ़ के चार भौतिक विभाग हैं, इसको इस प्रकार से बना लीजिएगा और यहाँ यहाँ पर लिखिएगा। बता दूं क्या, ये सात, आठ, एक और छः, लगभग पूर्वी बघेलखंड seven centimetres, Jashpur Samri part eight centimetres, एक सेंटीमीटर महानदी बेसिन है और छः सेंटीमीटर जो है ये दंडकारण्य प्लेटू, दंडकारण्य का पठार। मैं सोच रहा था थोड़ा सा मेहनत करते मिलता तो अच्छा रहता करके, फिर मेरे को लगा कहाँ है ना, ऐसी स्टूडेंट लोग के प्रति मेरे को बहुत ज़्यादा ना ऐसा लगता है अरे नहीं यार इनको पूरा बता दो, क्यों आधा छोड़ो, क्योंकि किसी ज़माने में मैं भी स्टूडेंट रहा हूँ, तो मेरे को जो भी समस्याएं लगती थी तो मेरे को ऐसा लगता है किसी को वही समस्या हो रही है तो पहले से मदद कर दो यार, बता दो, ज़बरदस्ती काहे परेशान करोगे करके। ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में वन ग्राम विकास योजना। अब ये सीधा सीधा एक योजना को बताया है। किसी भी योजना को लिखने का क्या तरीका रहता है, तो सबसे पहले बताइएगा कि ये कब से शुरू हुई है, उसके बाद इसका उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, उसके बाद उससे संबंधित अगर कोई फैक्ट हो। समझ में आया? फैक्ट का मतलब कुछ टारगेट रहा हो या कोई टारगेट अचीव हुआ हो, या फैक्ट में यह भी हो सकता है कि इस योजना के अंतर्गत किसी प्रकार की कौन सी रियायत दी जा रही है। ठीक, फिर सिरपुर पर्यटन स्थल जो है इसके महत्व पर प्रकाश डालिए, मुझे बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट स्थल है सिरपुर। ठीक है, बस फोकस थोड़ा सा समझिए कि यहाँ पर क्या बोल रहा है कि ये पर्यटन स्थल जो है इसके महत्व को बताइए, सिग्निफिकेंस। तो जबरदस्ती मत बताते रहना कौन सा रोड से सिरपुर जाओगे, कहाँ मुड़ोगे तो मिलेगा करके, टाइम वेस्ट होता है, उसमें जगह भी खराब होती है। अगला आठ नंबर का क्वेश्चन फिजिकल ज्योग्राफी वाले देखिए, महानदी शिवनाथ दोआब एरिया, तो महानदी बेसिन में आता है ये, ठीक है, महानदी और शिवनाथ नदी के बीच का क्षेत्र है। तो बेसिकली मैप के माध्यम से पहले दर्शाना पड़ेगा, उसके बाद उसकी स्थिति को समझाना पड़ेगा कहाँ पर है, ठीक है, कौन कौन से जिले आते हैं, वहाँ पर कैसा क्षेत्र है, और उसके बाद फिर कैसे चट्टान वहाँ पर मिलते हैं, कैसे खनिज प्राप्त हो जाते हैं वहाँ से, वहाँ की मिट्टी कैसी है, खेती क्या होती है, तो सारे पॉइंट जो है आपको बताने पड़ेंगे क्योंकि ये बड़ा क्वेश्चन है, आठ नंबर का, एटलीस्ट दस लाइन रहेंगे आपके पास। अगला है मरहान, टिकरा और गाभर जो है, तो ये स्थानीय मिट्टियां हैं, पता है आप लोग को, तो ये जो लोकल सॉइल्स हैं इनके बारे में आपको बताना रहेगा, मैप के माध्यम से इनके वितरण डिस्ट्रीब्यूशन को भी दर्शाना रहेगा। फिर है छत्तीसगढ़ में वन आधारित जो उद्योग हैं, लघु उद्योग, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हैं जो कि फॉरेस्ट बेस्ड है, उनका वर्णन कीजिए। क्लियर है? तो वर्णन करिए मतलब एक और तो डिस्क्रिप्शन रहेगा, कौन कौन सी उद्योग है, क्या क्या है, एक तरफ मैप के माध्यम से बताइएगा ये उद्योग कहाँ कहाँ पर है, ठीक है। तो जितना हो सके, मुझे पता है कि सारे का मैपिंग पॉसिबल नहीं है। वन आधारित उद्योग जो है, अब जैसे आ, सरगुजा वुड प्रोडक्ट्स, तो ये एकमात्र ऐसा उद्योग है जिससे क्या बनता है, तो कत्था बनता है, तो ये अंबिकापुर में है, तो इसको तो मैप किया जा सकता है। सबको नहीं किया जा सकता, लेकिन जिस पे किया जा सकता है एटलीस्ट उसको जरूर करिए आप लोग। फाइनली पंद्रह नंबर का लास्ट क्वेश्चन क्या आया था, तो जो छत्तीसगढ़ में जनसंख्या वृद्धि है उसकी क्या प्रवृत्ति रही है, मतलब क्या ट्रेंड रहा है, कैसे कैसे वृद्धि हुई है, उसके बाद उसके जो कारण क्या हैं, उसका फिर प्रतिफल क्या रहा, मतलब कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं छत्तीसगढ़ में, इन सभी चीज़ों को आपको क्या करना है, डिस्कस करना है। अब ये जो प्रवृत्ति वगैरह है, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट, इसको आप क्या कर सकते हो, तो ह्यूमन ज्योग्राफी में ना मैप के साथ और क्या बन सकता है, तो टेबल बन सकता है, टेबल के अलावा ग्राफ बन सकता है। तो जनसंख्या वृद्धि दर जो है उसकी प्रवृत्ति मान लीजिए पिछले आप चार जनगणनाओं में बता रहे हो, तो इसको आप ग्राफ के माध्यम से बताइए। प्रेजेंटेबिलिटी जो है आंसर की क्या हो जाती है, शानदार हो जाती है, अच्छी हो जाती है। या इसके अलावा क्या था, तो क्वेश्चन आया था छत्तीसगढ़ में ऊर्जा के जो गैर परंपरागत स्रोत हैं, non conventional sources of energy जो हैं, समझ में आया, उसके संदर्भ में छत्तीसगढ़ के विशेष संदर्भ में ऊर्जा के जो गैर परंपरागत स्रोत हैं उनकी क्या करना है, आपको विवेचना करना है, आपको डिस्कस करना है, बताना है कि छत्तीसगढ़ में non conventional sources of energy जो है उसकी क्या-क्या सोर्सेज हैं, एक कहाँ कहाँ से हो सकता है, क्लियर है। अब इसके लिए कोई योजना चल रही हो तो स्कीम्स भी बता देना, ठीक। तो सबसे पहले तो आपको किस फील्ड में आप इसको ऑब्टेन कर सकते हो, या सीधा-सीधा मैं कहूँ तो जो गैर परंपरागत स्रोत है वो कौन-कौन से स्रोत हैं, इनको आपको डिटेल में डिस्कस करना होगा, बताना होगा। साथ में ज़रूर इससे संबंधित योजनाओं को, स्कीम्स को लिखिएगा, तो क्या होने वाला है, तो आपको अच्छे नंबर मिलने वाले हैं। आप चाहें तो इनको टेबल के माध्यम से भी डिस्कस कर सकते हैं, अलग-अलग सोर्सेस को, आंसर में प्रेजेंटेबिलिटी जो है वो बढ़ जाएगी। चलिए, तो ये क्या था, छत्तीसगढ़ की ज्योग्राफी पेपर नंबर पाँच का जो पार्ट थ्री था उसका मेरे हिसाब से एनालिसिस था। आई होप ये जो एनालिसिस है आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा, आपको अच्छे से समझ में भी आया होगा। किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत हो रही है तो कई बार कहा हूँ, अब भी कहता हूँ, Competition Community में फ़ोन करिए, कहिए पुखराज सर से बात करनी है, मैं ज़रूर आपसे बात करूँगा, ठीक है। मेरे तरफ से कोई समस्या नहीं है, फ़ोन करो, ज़रूर बात करूँगा, बताऊँगा, हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार रहता हूँ यार, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए, तो इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं और आपसे भी मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.